नमस्कार दोस्तों दोस्तों रीट परीक्षा तिथि को लेकर जो बड़ी खबर आ रही है उसी के बारे में चर्चा करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। आप सभी का मैं स्वागत करता हूं YouTube channel Kuchaman online classes पर। अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों रीट से रिलेटेड हर प्रकार की न्यूज़ आपको पूर्ण सत्यता के साथ मैं इस चैनल पर जरूर प्रदान करूंगा दोस्तों। तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें दोस्तों। तो दोस्तों सबसे पहले जो न्यूज़ है वो देख लेते हैं, फिर मैं संपूर्ण जानकारी आपको बताऊंगा कि रीट एग्जाम अगर 25 अप्रैल को नहीं होता है तो ये किस डेट को हो सकता है। दोस्तों जैन समाज ने की रीट परीक्षा तिथि बदलने की मांग। दोस्तों जैन समाज है, इन्होंने बैठक की थी और बैठक के बाद वहां पे परीक्षा तिथि को बदलने की मांग की है सरकार से। दोस्तों दोस्तों आपको यहाँ पे साफ दिखाई दे जाएगा, एक बार आप ध्यान से पढ़ सकते हैं। महावीर जयंती पर 25 अप्रैल को रीट परीक्षा होने की बात पर रोष प्रकट किया एवं सरकार से तिथि परिवर्तन की मांग की। अगर पाँच दिनों में सरकार नई तिथि घोषित नहीं करती है तो आगे की रणनीति बनाई जाएगी। तो दोस्तों इसमें ऐसा लग रहा है कि सरकार, जैन समाज है वो सरकार को पाँच दिन का अल्टीमेटम दे रही है कि पाँच दिनों के अंदर रीट परीक्षा तिथि 25 अप्रैल को चेंज किया जाए, इसमें बदलाव किया जाए। तो दोस्तों ऐसे में ऐसा लग रहा है जो जैन समाज है वो रेगुलर मांग करता आ रहा है और फिर उन्होंने तेज मांग की है, तो इससे ऐसा लग रहा है कि रीट परीक्षा तिथि में बदलाव होना संभव है दोस्तों। लेकिन यहाँ पर यह सवाल बड़ा खड़ा हो रहा है कि अगर 25 अप्रैल को रीट एग्जाम नहीं होगा तो कब होगा, क्योंकि बहुत सारे साथियों के मैंने मैसेज पढ़े हैं तो उनके मैसेज आ रहे हैं कि अगर 25 अप्रैल को रीट एग्जाम नहीं होता है तो वो फिर होगा जून या जुलाई में। तो दोस्तों आपको बता देना हूँ, बता देना चाहता हूँ कि दोस्तों अगर 25 अप्रैल को रीट एग्जाम नहीं होती है तो दोस्तों आपको पता होगा पंद्रह मई से पंद्रह मई से बोर्ड एग्जाम है वो भी शुरू होने जा रहे हैं। ऐसे में सरकार के पास 25 अप्रैल से लेकर 15 मई के बीच का समय बचता है, उसके अंदर सरकार जरूर रीट एग्जाम को करवाने की सोचेगी। कारण यह है कि दोस्तों बहुत सारी एग्जाम है उनको पोस्टपोन किया गया है। जैसे आप सभी को पता है पटवार एग्जाम, जेएन जो एग्जाम हुई थी उसको निरस्त किया गया था। तो ऐसे में सरकार पर दबाव बना हुआ है कि हर परीक्षा जो एग्जाम होती है उसको या तो आगे किसका देती है या उसको निरस्त कर देती है। तो ऐसे में सरकार रीट को लेकर कोई रिस्क नहीं लेना चाहती है। तो रीट एग्जाम है अगर 25 अप्रैल को नहीं होती है तो ये कुछ ही दिनों में, मतलब 25 से 7 से 14 दिन, तो 25 से 15 मई के, 25 अप्रैल से 15 मई के मध्य है जो रीट एग्जाम होने की प्रबल संभावना है। तो ऐसे में आप अपनी तैयारी है उसको धीमा ना पड़ें और अपनी तैयारी में लगे रहें दोस्तों, क्योंकि दोस्तों समय आपको उतना ही मिलेगा जिसमें आप अपना रिवीजन जरूर कर सकते हो, ये नहीं कि आप दोबारा से तैयारी को कर सकते हो। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। जय हिंद, जय भारत।